अगर आप एक Health Insurance Plan लेने का सोच रहे हैं या फिर आपने ऑलरेडी एक Health Insurance Plan लिया हुआ है तो आपको ये फीचर ज़रूर बताया गया होगा कि इन केस आप अपनी सम इंश्योर्ड को पूरा का पूरा एग्जॉस्ट कर देते हैं, ख़त्म कर देते हैं, तो वापस से आपकी पॉलिसी में वो सम इंश्योर्ड डाल दिया जाएगा। इसके लिए काफ़ी डिफरेंट नेम जैसे कि restore, rebound, reset, recharge, refresh, इस तरीके की टर्मिनोलॉजीज यूज़ होती है, लेकिन इन सारी टर्मिनोलॉजीज का मतलब अलग-अलग रहता है अलग-अलग पॉलिसी के लिए। क्या है इसका मतलब और एग्जाम्पल की मदद से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि यह कैसे काम करती हैं। आज का वीडियो इसी सीरीज का सबसे पहला वीडियो है। मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Every Paisa Matters। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज के वीडियो में नज़र डालते हैं हम rebound वर्ड के ऊपर। देखिए, हर इंश्योरेंस कंपनी एक डिफरेंट वर्ड यूज़ कर सकती है, जैसे मैं शुरू में आपको बता रहा था, और HDFC Ergo के केस के अंदर rebound वर्ड यूज़ होता है। डेफिनेशन हो सकता है जो आपकी पॉलिसी है उसके अंदर भी सिमिलर डेफिनेशन हो, तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि इनकी कैलकुलेशन कैसे होती है, क्योंकि सिनेरियो टू सिनेरियो डिफर करेगा कि आपका कितना पैसा वापस रीइंस्टेट होगा और कितने पैसे को आप क्लेम कर पाएंगे या फिर क्या पैसा आपको अपनी पॉकेट से देना पड़ सकता है। अगर मैं डेफिनेशन यहाँ पे देखता हूँ तो लिखा हुआ है कि it adds to the sum insured an amount equivalent to admissible claim amount subject to maximum of basic sum insured on subsequent hospitalization of the insured person during a policy year. काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, मैं स्ट्रेस इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जब मैं एग्जांपल लूंगा तो उनमें इन सभी चीज़ों को एक एक करके कवर करूंगा। जैसे यहाँ पे लिखा है सब्सिक्वेंट हॉस्पिटलाइजेशन और amount equivalent to admissible claim amount, ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ हमारे पास यहाँ पे है। इसके आगे अगर चलते हैं तो लिखा हुआ है कि rebound amount shall be available to all insured persons for same and different illness claims. कुछ कंपनीज हैं जो आपको कहती हैं कि हम सेम इलनेस के लिए rebound अमाउंट या फिर रिफ्रेश अमाउंट नहीं देंगे, लेकिन यहाँ पे कह रहे हैं कि सेम या डिफरेंट इलनेस के लिए आपको ये अमाउंट मिल जाएगा। Subject to the condition that a single claim in a policy year cannot exceed the sum insured of the basic sum insured. ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं जैसी अब आपको एग्जाम्पल कराऊंगा, एग्जाम्पल से समझाऊंगा तो आपको डिटेल में पता लगेगा कि इसकी कैलकुलेशन कैसे होती है। तो मैं यहाँ पे फुल स्क्रीन कर देता हूँ आपके लिए ताकि आप आराम से इसे देख पाएँ। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं कि मिस्टर शर्मा है जिन्होंने पॉलिसी ले रखी है, Health Insurance पॉलिसी ले रखी है और उसका सम इंश्योर्ड इनके पास थ्री लाख रुपीस का अवेलेबल है। अगर हम यहाँ पे मानते हैं कि इनको पॉलिसी लेने के तीन महीने बाद एक इंश्योरेंस का क्लेम फाइल करना पड़ा और इस क्लेम का अमाउंट आता है टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़। अब क्योंकि क्लेम का अमाउंट टोटल इनका जो सम इंश्योरेंस है उससे कम है तो कंपनी इसको two lakh fifty thousand rupees reimburse कर देगी। यहाँ पे मैं इस डिबेट में नहीं पड़ रहा कि जो टू लाख फिफ्टी थाउजेंड है इसमें से कंज्यूमेबल्स क्या है, नॉन कंज्यूमेबल क्या है। मैंने वर्ड यूज़ किया एडमिसिबल, जो कंपनी अलाउ कर रही है क्लेम के अमाउंट के लिए। तो यहाँ पे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट इनको रीइम्बर्स हो जाएगा और हम देखते हैं कि हमारी जो बेस पॉलिसी है उसके अंदर फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट ही इनके पास रह जाएगा।
अब इनको खुदा ना खास्ता एक और बीमारी पड़ती है पाँच महीने के बाद में, और ये बीमारी पहली बीमारी से रिलेटेड है और इसी के कारण इनको जो है इलाज कराना पड़ता है, जहाँ पे इनको खर्चा आता है total one lakh forty thousand rupees का। अब अगर हम यहाँ पे देखें तो इनके पास बेस कवर सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का अवेलेबल था। हमने बात की थी rebound पॉलिसी की या फिर rebound ऑप्शन की, तो इनको और वापस से अमाउंट मिलना चाहिए, यानी कि जितना इनका तीन लाख रुपए का कवर है वो वापस से मिलना चाहिए, लेकिन इस केस के अंदर इनको कवर नहीं मिलेगा। कवर क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि एक सिंगल हॉस्पिटलाइजेशन के लिए या एक सिंगल ट्रीटमेंट के लिए जो मैक्सिमम पेबल अमाउंट हो सकता है वो हो सकता है maximum sum insured three lakh rupees का। तो two and half lakh rupees इनको पहले मिल चुके हैं, तो इस बार इनको सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे और बाकी के नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ इनको अपनी पॉकेट से देने पड़ेंगे। यानी कि जो हमने बात करी थी कि सेम हॉस्पिटलाइजेशन के लिए जो अमाउंट है एडमिसिबल वो मैक्सिमम थ्री लाख रुपीज़ हो सकता है। सेकंड बात करते हैं कि मानते हैं ये पॉलिसी मिस्टर शर्मा ने एक फ्लोटर पॉलिसी ले रखी थी और इनकी जो वाइफ है, इनकी वाइफ को नाइन मंथ के बाद में क्लेम फाइल करना पड़ता है, हॉस्पिटलाइज होती है, क्लेम फाइल करना पड़ता है और उस टाइम पे इनका खर्चा आता है two lakh fifty thousand rupees का वंस अगेन। अब इस बार इनका बेसिक सम एश्योर्ड तो जीरो है क्योंकि ये सारा का सारा एग्जॉस्ट कर सके, कर चुके हैं, तो उस केस में जो इनका rebound है ये ट्रिगर होगा। और rebound कितने अमाउंट का ट्रिगर होता है? Rebound हमने कहा था कि टोटल सम एश्योर्ड जो है वो अमाउंट इनके पास अवेलेबल हो जाएगा, तो तीन लाख रुपए का इनका जो rebound है वो इनके पास अवेलेबल हो जाएगा। Rebound अवेलेबल होने के कारण इनके पास तीन लाख रुपए आ गए और जो two and half lakh rupees का इनका अमाउंट है वो इनको पे हो जाएगा। चौथा केस हम लेते हैं इसके अंदर कि 11 महीने के बाद में एक और केस इनको फाइल करना पड़ता है, एक और हॉस्पिटलाइजेशन होती है, किस्मत काफ़ी ख़राब चल रही है इनकी, तो और उस टाइम पे इनका जो टोटल खर्चा आता है वो आता है सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का। अब हमने कहा था कि इनके पास rebound अवेलेबल है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का, तो टोटल इन्होंने देखा कि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का rebound अवेलेबल है, तो यहाँ पे इनको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का अमाउंट जो है वो रीइम्बर्स हो जाएगा। तो टोटल रीइम्बर्स अमाउंट जो है वो आपका कैसे कैसे आगे चलेगा, यहाँ पे मैं केस ले रहा हूँ कि आपके पास अनलिमिटेड रीबाउंड नहीं है, सिर्फ एक ही rebound अवेलेबल है, उस केस में इन्हें लिया हुआ है। अगर ये अनलिमिटेड rebound रहेंगे तो यहाँ पे फिर से क्योंकि एक अनरिलेटेड इलनेस है, वापस से rebound अवेलेबल हो जाएगा और ये पूरा अमाउंट उनको जो है पे हो जाएगा या फिर रीइम्बर्स हो जाएगा। नेक्स्ट केस लेके चलते हैं इसके अंदर। यहाँ पे मैंने थोड़ी सी वेरिएशन ली है और I think यहाँ से आपको कुछ और क्लैरिटी आएगी। जैसे पहले पहले हमने ऑप्शन से कुछ क्लैरिटी ली थी, यहाँ से आपके पास कुछ और क्लैरिटी आएगी। इस केस में हम लेते हैं कि मिस्टर शर्मा ने जो है वो तीन लाख रुपए का अपना सम इंश्योर्ड लिया हुआ था, यानी कि अपनी फैमिली फ्लोटर पॉलिसी ली थी। Two and half lakh rupees का उनका क्लेम अमाउंट आता है और two and half lakh rupees इनको पे आउट हो जाता है। सेकंड इलनेस जब होती है इनको तो फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इनके पास बेस पॉलिसी में पड़ा है, लेकिन इनका one lakh forty thousand rupees का खर्चा आता है। यहाँ पे अगेन नॉन रिलेटेड सिकनेस की बात कर रहा हूँ, नॉन रिलेटेड इलनेस की बात कर रहा हूँ। इस केस में इनका जो rebound है ये ट्रिगर हो जाएगा।
सेकंड केस में ट्रिगर क्यों हो गया है, पिछली बार क्यों नहीं हुआ? क्योंकि सेम इलनेस से रिलेटेड था, इस बार डिफरेंट इलनेस से रिलेटेड है तो ट्रिगर हो जाएगा और इनका वन लाख फोर्टी थाउजेंड का पूरा का पूरा अमाउंट मिल जाएगा। अब ये जो अमाउंट मिला है इसके अंदर से पिछली बार के इनको पचास हज़ार रुपये मिले हैं और नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ इनको जो है रीबाउंड में से मिले हैं। नेक्स्ट मानते हैं अगेन क्लेम इनको थर्ड क्लेम इनका फाइल हुआ नाइन मंथ के बाद में और यहाँ पे टोटल अमाउंट था two lakh fifty thousand rupees का। अब two and half lakh rebound हमारे पास पहले था, इसमें से नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ ये यूज़ कर चुके थे, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का हमारे पास रीबाउंड अवेलेबल था। कैसे अवेलेबल था? क्योंकि हमने पहले ढाई लाख रुपए डाला था, पचास हज़ार रुपये का हमारे पास पहले अवेलेबल था। तो टोटल इनके पास two lakh ten thousand rupees का रीबाउंड इस बार अवेलेबल रहेगा। इनका टोटल अमाउंट हमने देखा थ्री लाख रुपीज़ का यहाँ पे कंज्यूम हो गया जो भी रीबाउंड का है, और जो पेबल अमाउंट आता है वो इनका two lakh ten thousand rupees आ जाएगा। लास्ट हम लेते हैं कि इनका फिर अगेन हमने इस बार मल्टीपल रिफ्रेशेस नहीं ले रहे हैं, हम ले रहे हैं कि एक ही बार रीबाउंड की फैसिलिटी अवेलेबल है। तो चौथा क्लेम अगर ये फाइल करते हैं सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ का, तो ये अपना बेसिक सम इंश्योर्ड भी जो है एग्जॉस्ट कर चुके हैं, और जो इनका एस आई है या फिर जो जो इनका रीबाउंड है उसको भी एग्जॉस्ट कर चुके हैं, तो इनको कोई भी अमाउंट पे नहीं होगा और इनको सारा का सारा अमाउंट अपनी पॉकेट से पे करना पड़ेगा। तो I hope कि इस सिनेरियो से आपको क्लियर हो गया होगा कि रीबाउंड कैसे काम करता है। इसी के साथ एक और वेरिएशन आती है रीबाउंड की, जहां पे आपके पास हो सकता है पहले कुछ अमाउंट अवेलेबल रहा हो, यानी कि काफ़ी केसेस के अंदर आपको बोनस अमाउंट मिलता है। अगर आप कोई क्लेम नहीं करते हैं तो आपको कुछ बोनस मिलता है और वो बोनस आपकी पॉलिसी में ऐड होता रहता है। बोनस वाले अमाउंट के साथ मैंने यहाँ पे कुछ कैलकुलेशंस करके आपकी स्क्रीन पर रखी हुई हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके आराम से समझ सकते हैं। अगर आपको कोई सवाल है तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मगर यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। स्टेप बाय स्टेप मैंने दिखाया है कि कितना अमाउंट अवेलेबल है, कितना बोनस अवेलेबल है, कितना अमाउंट कैसे कैलकुलेट होके कितना अमाउंट मिल पा रहा है, और इसको समझना बहुत ज़रूरी है। और आपके केस के अंदर आपने कितना सम इंश्योर्ड ले रखा है उसकी कैलकुलेशन करके आप ज़रूर अपने पास रखिए, ताकि इन केस हॉस्पिटलाइजेशन होती है तो आपके पास आंसर अवेलेबल रहे कि कैसे रीइंबर्समेंट होती है और कितना पैसा आपको मिल पाएगा या कितना पैसा आपको अपनी पॉकेट से देना पड़ेगा। अगर इस वीडियो से आपको कोई हेल्प मिली है तो लाइक करना ना भूलेगा। मैं फ्यूचर में और भी ऐसे वीडियोस लेके आऊँगा जहाँ पे मैं रीसेट रिफ्रेश वाली वेराइटीज़ आपको समझाऊंगा, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। जल्दी आएंगे एक और वीडियो लेके, तब तक के लिए बचाते रहें, कमाते रहें, because every paisa matters.